जैसे राम दोश्तों, कैसे आप उम्मीद करता हूं, अब सभी अच्छे होगी आज फोटोशॉप क्लास के अंदर मैं आपको लाइटिंग इफेक्ट बताऊंगा कैसे हम किसी भी लाइटिंग के अंदर रोसनी शो करा सकते हैं जैसे मैं आपके सामने यह पर दिखाता हूँ मेनि यह फेक्ट बना हुआ है क्टे सिर्षफिय। अधेफ्शाद ऐसरो के अब यहां पर में जए इस लाइट की आइज क्लोज करता हूं आप देखेंगे बिल्कुल सिंपल है जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आपके यहाँ पर यह रोस्टरी टाइप शो रही है जैसे मैं आपको एक और इमेज बनायु है आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस ताइम से आज जो मैं आपको बताऊंगा वो बताऊंगा क्या लाइट्ंग एक बताऊँगा कैसे किसी भी लाइट के नीचे आपको रोसरी दिखाना चाहती हो ताह आप कैसे सो करा सकते के सूरिया लस डिजीटराड़ीमी के यदीटीप चनल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों अभी आप अमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं है तुमारे यूट्यूब चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करने प्लस बैल आइकन को प्रस करना ना बोलें ताके ऐसे ही आने बाली वीडियो की नौट्विकेशन आपको इसके लिए आपको कोई सी फिल्टर के अंदर रेंडर के अंदर जाके लाइटिंग का कोई यूज नहीं करना है क्या फिल्टर में आएंगे रेंडर में आके लाइट आप उसके लिए क्या करेंगे सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहां पर एक निव ले लेनी है तो नि नहीं से create a new layer तो यहां पर देखिए मेरी अदने 能सी और लेने के बाद यहां से आप लेजे Avatar 2 ड्रीजिप ने से संपसक्राद सर्क्ER जर्या सिव बाद रहा है यहां से और अवारकी तूल लेने के बाद कि आपकी जो ग्रिडियंट टुल लेने के बाद में आपको बेक्ग्राउंग्लाण् आप यहां पर देखें हैं अलगी ऐसे रखिया वायट व्यार यसे रखुआ है उसे रखी पुआ assessa यहां पर यह चुह करता है यहां पर ऩट्राईनाएं यहांपर आनका बाद सा color दिखाएगा transparent color दिखाएगा तो यहां से मैं ले लेता हूँ क्या four background and transparent मैं यहां पर four background transparent पर click करता हूँ उसके बाद यहां पर ग्रेडियंट ड्रॉख कर देता हूँ इस टेप से तो देखें जैसे मैं gradient draw करूगा तो मैं इस टेप से ठीक है आप ctrl plus t यूज़ कर सकते हो या फिर आप transform करने जाके skip आपने ctrl plus t का यूज़ किया है तो ctrl plus t करने के बाद आपको क्या करना पादेगा keyword से ctrl key press करना ही होगी आप keyword से ctrl key press करिए और आप इसे step से यहाँ पर set कर लिए ठीक है आप अपने keyword से क्या रखना है ctrl key press करेके रखनी है और अपनी light के निचे आपको इसको gradient को इस type से set करने के मैं यहाँ से थोड़ा से इधर की side बढ़ा देता हूँ और इसे stage ठीक है यह मैंने रखा उसको आद क्या कर देता हूँ में यहाँ पर enter फिल्टर मेनु पर आता हूँ फिल्टर मेनु पर आने के बाद में आप किसके अंदर आएंगे बलर आप फिल्टर पर आएंगे फिल्टर पर आने का दो किस पर आएंगे बलर अब बलर के अंदर क्या मैं आपको गेशन बलर तो आप यहां से गेशन बलर लीजिए जैसे आ आपको यहां पर light देखेंगे तो आपकी इस step से lights होगे आप यहां पर blur अपनी according रख सकते हो किस step से आपको light देखाना चाहते हो ठीके आप उसी step से यहां पर blur set कर सकते हो जैसे मैंने इसको यह blur रखा और इसको अब क्या कहा देता हूँ OK कहा देता हूँ तो देखें इस step से आपको क्या है यहां पर यहां पर आपकी जो light रोसरी यहां पर दिखाई दे रही है वह आपकी बुलकुल क्लियर हो चुकिए मैं यहां पर eyes close करता हूँ तो देखें इस step से यह मैंने रेक्टिंगल ड्रो किया रेक्टिंगल ड्रो करने कहा देखें रेक्टिंगल ड्रो करने कहा देखें यहां से यहां से मैं ग्रेडियंट तूल यहां से यहां से मैं ग्रेडियंट तूल लेने कहा देखें आपको जो ग्रेडियंट रखना है वो कौन सा रखेंगे 4 background to transparent मतलब आपका पहला होगा 4 background जो को 4 background के अंदर आपको white color रखना है white color होगा और transparent color होगा तो आपको इसका रखना है 4 background to transparent 4 background और transparent लेने के बाद में आप यहाँ पर इस टैपसे से draw कर दीजिए तो देखें इस टैपसे आपको कीवर्ड से पर कंट्रोल की प्रेस करने की जोट नहीं पड़ेगी आप इस टैपसे इसके स्क्रिप कर लीजे इस टैपसे ठीके आप यहाँ से और आगे बढ़ाना चाहते हो तो आप यहाँ से स्टैपसे बढ़ा दीजे यह देखें इस टैपसे आपको क्या है किसी भी लाइट की निचे आप रोसिनी दिखाना चाहते हो तो बड़ी आसानी से आप इसे शो करा सकते हो आज मैंने आपको लाइट की निचे रोसिनी क्रेट करना बता है कि कैसे हम किसी भी लाइट की निचे रोसिनी क्रेट कर सकते है तो आजकी class मешं यहीप कतम करता हूं उम्मित करता हूं आजकी class आपको पसंद आएउगी class पसंद आई तो वीडियो को like करें जादर जादर share करें अभी तक आपने हमारा चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को अभी के भी subscribe कर लें प्लस बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि ऐसे ही आने वाली वीडियो की नौट्फिकेशन आपको टाइम टो टाइम मिलती रहे थैंक यू सो मज़ जैहिन जैसी राम